ऐसा स्थान जहां आते हैं जंगली सुअर, और जंगली सुअर बड़े खतरनाक होते हैं। अब उन्हीं के इलाके में हैं। जो नर होता है उसके दांत निकले होते हैं, नुकीले दांत। और अगर जंगली सुअर अपने आप पर आ जाए तो क्या तेंदुआ, क्या चीता, क्या शेर और बाघ उनसे भी लड़ जाता है। दौड़ भी बहुत उनकी आ, बहुत अच्छी होती है। यह हम गंगा के किनारे हैं। गंगा के किनारे जंगली सुअर का आशियाना है। गंगा की कटान लगातार हो रही है। हम आपको दिखाते हैं और कुछ लोगों से बात भी कराएंगे। यह देखिए आ, कटान का ही है, नीचे आप देख रहे हैं समरसेबल की बोरिंग की गई थी और कटान हो गई। कटान होने के बाद अब उसे आप देख रहे हैं नीचे। और इधर आ, हम जहाँ खड़े हैं यह लगातार कटान का इलाका है, कटान हो रहा है। उसी समरसेबल से सिंचाई भी हो रही है, इधर पानी आ रहा है, आप देख रहे हैं इसे। और इस तरफ यह गेहूं की फसल है, गेहूं की फसल के बीच सरसों की फसल है। और इधर जंगली जानवरों से बचाने के लिए जंगली जानवरों से अभिप्राय नील गाय यहाँ आते हैं, यहाँ सियार यानी गीदड़ आते हैं, यहाँ जंगली सुअर आते हैं। खरगोश से बहुत अधिक नुकसान नहीं होता है, लेकिन इधर के दिनों में जो गाय हैं, बछड़े हैं, जिन्हें लोग छुट्टा छोड़ देते हैं, जो उत्तर प्रदेश में किसानों के लिए सबसे संकट के सबब बने हुए हैं, वह भी आते हैं। एक बार कटान का इलाका आप देखिए और नीचे लौकी जमी हुई है, लौकी इधर वह है आ, लतरी नहीं है, लतरी नहीं है, मसूड़ है, मसूड़ है। और इधर लौकी देखिए, छोटे छोटे फल लगे हुए हैं। वाह, खूबसूरत नज़ारा है दोस्तों। और इधर भी आप आ जाइए, हम एक बार दिखा देते हैं गेहूं के साथ साथ। इधर देखिए टमाटर है, टमाटर इसमें खाद कम लगती है। आ, गंगा का इलाका है, उधर सरसों है और इधर पक्षियों का कलरव है, विविध प्रकार की पक्षियां आपको मिल जाएंगी। तो इधर आप देख रहे हैं टमाटर, टमाटर में अकरी है, बथुआ है। और इधर भी आप देख रहे हैं यह एक मटर होती है जिसे सुगैया <laughs> मटर बोलते हैं। जो किसान होंगे वही इस बात को जानेंगे। सरसों में लाही के कीड़े लगते हैं, बहुत खतरनाक होते हैं वह। सरसों के फूल पीले भी होते हैं, सफ़ेद भी होते हैं। इधर आप देखेंगे तो अभी देखिए मछली मार करके अभी समेट रहे हैं जयमंगल भाई। और उधर पक्षियां हैं, देखिए कौवा है। इधर मैं दिखा रहा हूँ, अभी अगर उड़ेगी तो लंबी चोंच वाली पक्षी ऐसे नाचते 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 जाएगी और ऐसे झपट्टा मारेगी। शिकार अगर हाथ लग गया तो ठीक है, नहीं तो फिर आगे। अब ये देखिए हम थोड़े खतरनाक इलाके में हैं। इधर आपको सांप भी मिलेंगे, जहरीले सांप। और इधर खरगोश से ही मिलेगी जिनके कांटे होते हैं। और फिर खरगोश मिलेंगे। कुछ और भी जंगली जानवर थे वह समाप्त हो गए।
तो आइए अब हम आ, कुछ किसान लोगों से भी मिलवाते हैं और अब आगे चलिए, आगे बढ़ते रहिए, मिलवाते हैं और फिर आप यहाँ का एहसास, कुदरती ताकत है इस ज़मीन में। गंगा का वह इलाका जहाँ गंगा में अगर बाढ़ आ जाती है तो अगले साल फसल की पैदावार बहुत अच्छी होती है। देखिए यहाँ एक पशुपालक हैं, किसान हैं, जिन्होंने एक गाय रखा है और उनसे भी हम बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
बलवंत यादव।
बलवंत यादव। अरे वो हरिया खड़ा है तो पहले के उड़ा उड़ा तो कुदले हो आए बाजल है कि ना खूब पहले के कवन दाव मारी पहले?
अरे अरे खूब खूब। अरे दाव क गिनती बा।
काला जंग मारी,
कोल कौनो दाव अइसन नइखे कोल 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 सब ठीक।
ढाक, निकास, आपट, आ बकुड़ी ना रहे उस समय। लेकिन
नहीं रहल पुलिस में रहल ना।
अच्छा पुलिस में रहल हैं?
हाँ
कौनी पुलिस में?
यूपी पुलिस में।
जय हो, जय हो, जय हो बलवंत यादव जी की जय हो। आप उत्तर प्रदेश पुलिस में रहे हैं? कब रिटायर हुए कि आप छोड़ दिए नौकरी?
दो दो हज़ार चार में।
2004 में रिटायर भइले। हे भगवान, तो तो आप इस युग के पुलिस नहीं रहे हैं। एक बार इधर आ जाइए और नहीं वह आप मत जाइए। तब पुलिस में कहाँ कहाँ रहली आप?
अरे बहुत जगह रहले।
कहाँ कहाँ रहली बताई तनी।
और झांसी के तरफ बांदा रहे हाँ इधर कानपुर रहे इलाहाबाद रहे गोरखपुर रहे देवरिया रहे
अच्छा, हाँ,
चंदौली रहे महाराजगंज रहे दो हज़ार चार में।
अच्छा, 2001 में रिटायर हुए, 2004 में। तो अब खेती किसानी में लग गए हैं,
का करेंगे दूसर कौन धंधा।
लेकिन बहुत अच्छा आप कर रहे हैं। कोई आपको जानेगा नहीं कि आप सिपाही रहे हैं। तो सिपाही से ही रिटायर हो गए आप?
अरे ना है सब इंस्पेक्टरी से।
हाँ, सब इंस्पेक्टर से। वाह, धन्य है आप, धन्य है। देखिए सब इंस्पेक्टर से रिटायर हुए, मतलब उसके बाद आप प्रधान आरक्षी हुए होंगे। आरक्षी माने सिपाही, प्रधान आरक्षी माने दीवान, सफ़ेद धातु की वो तीन फित्ती, और उसके बाद स्टार लग गया।
तीन फीता।
तो आप तो बड़ी मेहनत किए होंगे तब ना स्टार लगा होगा। यह है दरोगा जी। मुझे क्या पता कि दरोगा जी खेती करते हुए और इस रूप में मिल जाएंगे। हाथ में कुछ खुरपी लिए हैं क्या? कुछ क्या है देखें एक बार। जिनके हाथों में कभी राइफल हुआ करता था, राइफल, और बाद में जिनके कमर के बगल में रिवाल्वर होता था, अड़तीस अड़तीस का, बत्तीस का लोगों के लिए अड़तीस का, और वह खुरपी उठा लिए हैं। यही जीवंतता है, आपकी जीवंतता का यही राज है, यही राज है। इधर ही गांजा कैसे जम गया है?
ये यही तरह से चारी ओर जमल है पूरा खेतवा चारी ओर।
अच्छा, तो ये कैसे लोग चढ़ाने आते हैं, क्या करते हैं लोग?
वही जब शंकर जी का जब वो होई ना शिवरात्रि हाँ वही दिन कुल ओकर दू एक दिन पहले उखाड़े लगिहन सो।
शिवरात्रि, शिवरात्रि।
कुल्ले जानो सो बेचे वाला।
आप मारते थे कि नहीं सिपाही थे तो?
अरे वो तो वहाँ रह थोड़ा बहुत कर कर ही के पड़ेला।
थोड़ा बहुत, ज़्यादा नहीं मारते थे, थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत करते थे।
हाँ।
हम्म। तो देखिए दरोगा जी, खेती किसानी में भैया जो भी सेवानिवृत्त हो रहे हैं ना, अच्छा लोग सेवानिवृत्त होते हैं ना तो जानते हैं भैया अब तो हमारा काम खत्म हो गया, अब तो हम सेवानिवृत्त हो जाए, दो चार साल में ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन असली जवानी का जीवन आप जी रहे हैं, क्योंकि
ऐसा है कि बहुत आदमी जल्दी मर जाते हैं।
हाँ
हाय हाय करने लगते हैं।
हाय हाय करके, हाय हाय करके मर जाते हैं, हाय हाय नहीं करना है।
हाँ।
चलिए दरोगा जी, बलवंत यादव जी के लिए हमारी शुभकामनाएं। और यह देखिए यही गांजा है, चूँकि <laughs> मैं जानता हूँ गांजा पिया तो नहीं हूँ कभी, एक बार आ, भांग है या नहीं?
गांजा नहीं भाँग।
हाँ
का देख नहीं रहे।
अच्छा ये भांग है, अच्छा ऐसा ही गांजा भी होता है ना?
हाँ का हाँ ऐसे ही की है गंजवा ये भंगिया मतलब भांगी पीस के पियल जाले।
अच्छा तो तो आएगी शिवरात्रि तो सब ले जाएंगे नोच के, इसको चढ़ा देंगे शंकर जी को।
हाँ पतैया एकर पीते हैं लोग। हाँ ले जाएँगे। हाँ
अब आने वाली है शिवरात्रि, तो कुछ दिन के और हैं, फिर इसमें कल्ले निकलेंगे फिर।
हाँ। और नीचे जितना नीचे है वो कुल ई कुल कुल चारों ओर खोज खोज के धतूर को बिया।
तो साहब ये तो बड़ी कटान हो रही है ना।
हाँ बहुत है।
देखिए वह वह देख रहे हैं आप, वह छत रही होगी जो टूट गई है, मकान था ना, टूट गया।
हाँ मकान रहल।
और यह गंगा में रेत पड़ गया है, इधर शमशान घाट भी है जिधर देख रहे हैं। और यह है, चलिए हम कुछ दिखाते रहें। जो लोग भी विदेश में हैं, इससे गोबर गोबर ऐसे किया जाता है, ऐसे करके और ऐसे गोबर।
अच्छा दीजिए दीजिए हम
नहीं ठीक है, ठीक है सर, हम बता रहे हैं, कोई बात नहीं, ऐसे किया जाता है, मतलब बार बार हाथ न लगाया जाए इसलिए फरुही होती है। और इससे खेत में भी लोग करते हैं फरुही, हाँ मतलब पानी सिंचाई के लिए ऐसे करते हैं।
हाँ हाँ। हाँ बढ़ाने के
देखिए एक झोपड़ा है और दरोगा जी ने अपना जीवन बना लिया है, संत जैसा जीवन, इसीलिए यह डिग्निटी के साथ जिंदा है। एक बार भी नहीं तो यह कहते कि भैया हम आ, अपने दिखाते, क्योंकि रहे हैं एसआई होकर के, सब इंस्पेक्टर होकर सेवानिवृत्त हुए हैं। या छोटी छोटी कियारियां हैं, दरोगा जी ने अपना चप्पल यहाँ निकाल रखा है। आ जाइए आगे। इधर देखिए हम लहसुन, लहसुन की खेती है, उधर सरसों है, धनिया है और इधर प्याज है। प्याज कभी महंगी हो जाती है, कभी सस्ती हो जाती है। यह है प्याज, और दरोगा जी इसी में लगे हुए थे प्याज में। हम आगे कुछ और भी दिखा देते हैं। इधर देखिए अभी सरसों का एक पौधा है, एक पौधे ने अपने वजूद का एहसास कराया है। और यह लहसुन है, लहसुन है। उधर गेहूं है कि जौ है सर?
इधर आगे गेहूँ है जो।
जौ है। आइए हम जौ को दिखाते हैं। गेहूं तो बहुत देखा होगा आपने, जौ की खेती अब कम हो रही है। अब हम ऐसे पीछे बढ़ते हुए आपको दिखा रहे हैं, चलते हुए देखिए धनिया है, धनिया, धनिया जिसकी चटनी आप खाते हैं, तो यह धनिया है, इसमें अब फूल है, धनिया का फूल एक बार देखिए कितना सुंदर फूल है। और आइए देखिए ये जौ है। जौ की पैदावार कम होती है, लेकिन इसका अब लोग इसी का आटा, इसकी रोटियां खाना पसंद करते हैं। पहले बेइज्जती होती थी जौ की रोटी खाने में,
अब तो यही असली चीज़ हो गई यही के सब लोग खोज रहे हैं।
असली चीज़ हो गई है। यह सुपाच्य है जौ का, जौ का सत्तू भी खाते हैं। चना और जौ का सत्तू बहुत लाभप्रद है। उधर देखिए बाजरे का डंठल है जिसे पशु खाएंगे। इधर सरसों है। चलिए पूरा इलाका आप देखिए। और हम हैं कुर्था गांव के पास। यह स्वामी विवेकानंद जी कभी यहाँ आए थे और तीन महीने तक मिलने का इंतज़ार किए पवहारी बाबा से, उसको भी हम दिखाएंगे। तो भगवान सूर्य अब डूबने वाले हैं, एक बार इनका भी दीदार करिए और फिर गंगा जी को <laughs> प्रणाम करिए। गंगा पोषण है, गंगा का जल अमृत के समान होता था, गंगा से करोड़ों लोगों का जीवन चलता है। तो दरोगा जी जय हिंद।
चाय बनाए।
<laughs> नहीं सर, फिर।